है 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 हलो बच्चो कैसे हो शायद हम बड़ी जाए होंगे अपनी अगली जो कहानी है तो क्यों करते हैं शायद कल याद होगा एक फॉम्ला डिस्केवर किया था फॉम्ला यह था वन अपॉन लैम्डा एकवल टू आर और यह बन अपॉन अनवन स्कॉर माइनस में बन अपॉन अनटू स्कॉर पीशे था जैव जाबे इसके अंदर है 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 थॉम्ला इस्पेक्ट्रम के अंदर आया हो गशा दिया खुआ तो इसी में बाते गट रहें तो हैड्रोजन एटम के लिए पन जानते ही आप अटम जेडिए इकूल टू कितना होता वां तो यह जो वन अपॉन लैंडा है जो कितना में लेगा आर तो इस वह बहुत बड़ा चांग लाए अब इसी में बाते करीप अपने कल यह फैक्टम के अंदर एंवन और एंटू के रेस्पेक्ट में है जो आपको एनर्जी मिलती है आपको जापको के बीदी व Only सकते है विए इर्ट उतर hvad सबदरिक्टे से लिए तीनित की मिलती है प्रइक ही है कि मैं आपको तो जाप涉र और एक्रोंगेटिकक बोला एपनों आपको यह बोलो फिक्वेंसी बोलो लेंडा यह डिपेंड करती एन वन और लेणटुग के ऊपर आया कि यह और लेट्रू का ट्रांजेक्शन किस और बिट से किस और बिट में होगा उसके उपर पीडिन करती है तो कर भी दिया कि इस एन वन और इंटू के रीस्पेक्ट मैं आपको सब्सक्राइब करते हैं उनको एक अलग अलग स्रीज में क्या करते हैं अपने हाँ पर डिफाइन कर देते हैं किसके अंदर हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के अंदर एनर्जी के और फ्रिक्वेंसी के और लेमडा के रेस्पेक्ट में यह बात जहां रखनी है संप्रोजी बात है यहां पर अपने डाइग्रम बनाते हैं यहां पर यह होती है एन इक पर फास नमबर और इसी के जस्ट ऊपर अपने पास में यह कौन सी हो गई है अपने अपने पास नमबर की और विट हो गई है इसी के ओपर यह आपने पास में यह आपने पास में कि इस तरह से अपने क्या कर दिया यह कुछ क्या बना दिये है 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 यहां पर डिस्क्राइब कर दिये वन टू थी फॉर फाइप अब पहली बात तो यह इस दाइगराम में दिखना होगा कि फर्स नंबर एनर्जी लेवल के बीच में गेप ज्यादा बनाया है उपर कम बनाया सब्कास को डिवाझ डिटी जानते हो तो यह ढगां कि क्या है श्राइप अगर आप घंसते देखो तो फॉस्ट नंबर के जो एनर्जी क्या कि होती है माइनस में थर्टीन एलेक्रोन थैंटनिọम्हाटि ए-शर्ट-णा नंबर पीजो होती है तो यह होती ही माइनस में 3.4 एलेक्रोंट वोल्ड लिखी तिया पर ला है ऐसे थर्ड नमबर की एनर्जी क्या होती है अपने पास माइनस में 1.5 एलेक्रोंट वोल्ड अब अगर इसकेल लिया जा सम्टरसा और उसमें यह माइनस 3.6 माइनस 3.4 अगर यह 1.4 माइनस 2.5 में 2.1 वी हमें 1.4 ना फीप लिखी जा रहे हैं अब जो आपकी जो बीचिति होती है इसलिए जो ऊपर अपर नीचे के तरफ अपका जगता है क्या है । के आने का मतलब यह है नीचे का मतलब नूक्लिस के पास एनर्जी लेवल के बीच में गेप्यटवा मिलेगा और जैसे जा उपर जाएंगे पास पास आना जा जाते हैं शुरू हो जाते हैं नुकलिस से दूर जाने को हैं अब इसमें अपने को देखना है spectrum spectrum का में मतलब देखा ही का आपने कल भी वीडियो में emission और absorption phenomena of energy from atom known as a spectrum अब hydrogen में कितना electron होता है only just one तो पहले आपके पास hydrogen के अंदर क्या होता है only just one electron होता है किसके अंदर first number orbit के अंदर devolve करता ही है अब अगर इस electron को जो first number orbit में है required amount में energy मिले कहीं से भी कहीं से भी मिल सकती है आज-पास से या आप दिये सकते हैं अपनी इच्छा के ओपर डिबेंड करता है तो इसको इस electron को अगर energy मिले कि यह पूल करेंगा किसी higher energy levels के अंदर maybe in second maybe in third maybe in fourth maybe in five किस बात पर depend करेगा किस बात पर depend करेगा बेंड करेंड किस पर करेगा कितना amount of energy गार आपने इतनी अनरजी गट्टू में चलाएगा जाएगा अब डिपेंड करता है तो अकर आपने इसको एनेर्जी दी तो यह कहां चला गया फर एक्जामपल अपर में किसमें गया यह निमार फिल वहां पर यह कितने टाइम तक रुपता है केवर 10 दीपावर माइनस 8 सेकंड तक यह रुपता है वहां पर उसके बाद वापस कहां पर आता है अपर से लोवर कहां नीचे तो पोसिबिल्टी देखा है तो यहां पर यहां पर में पर आ जाया और इसे यह कहां से यह बनना आ जाया और में भी यह कहां से से किसम आजाया है, One में आजाया है का 찍नल बेजा विश्म लुट वखा जाएonne क्भाई प्रशस भी प्रॉसस्मे ये ये वाला हो जाएवा नहीं को हाडाыш लेकिन जो वेली ओफ या अमाउंट ओफ जो एनर्जी ओवगी वो डिफरेंट डिफरेंट आएगी सब कैसिस के अंदर इस कंडिशन के अंदर अगर एलेक्टून का तौहां पर होता है वन नमबर ओर्बिट के अंदर तो आपकी जो इलेक्ट्रो मेंगनेटिक वेव मिलती है उसको नाम दे रखा है किसे लाइमन स्रीज से तो फॉस्स नमबर जो आपको यह है कोई से मिलेगी लाइमन स्रीज नाम है और कुछ भी नहीं है साइनिटिस्टों के नाम पर है जिने हम डिस्कूर कर रहा है तो भी नहीं इसी बात आना कहां पर चीए बस सब्सक्राइब थास बात है यह वन नंबर और बिट में आना चाहिए कहीं से भी आये आना वन में ही चाहिए तो आपी जो लाइन वन सेरीज है इसके लिए चाहिए अगर इसके लिए फामुला डिस्कूर करोगे तो क्या बनेगा यहां पर बन हो जाया गार यह वन अपॉन अपॉन एंटू इसको आगा नाम दे रखाए के बल जो एनरजी है उसी का तो डिस्कूर करने हाले पर नाम दे रखा इनरखा बन कुन सा लाइन सेरीज अगर आपक करने करता है सब्सक्राइज़ करता है तो इस पूरे process में ऊपर से नीचे आने बॉले process में जो amount of आपको है वह hok cam सब्सक्राइब के अलेक्रमेंगेटिक नियुक्ति वालिव में आती है जो इनरजी मिलती है वो अल्ट्रा वाइलेट वीजन में आती है अपने पास में यह बात ध्यान लखी है टीकली के में इनरजी में आके दिखा होगा आपके शाध के नहीं होता है अब इनरजी गर्वएल्द की अजर्वे एक अध्यार्य है। जो आप धूप में जाते हो तो आपकी skin sun burn हो जाता है skin के ऊपर वो भी किसकी वज़़से होता है इस ultraviolet rays कि वज़़से होता है जो कहाँ से आ रही होती है sun से आ रही होती है बहुत High energy की क्या होती है ये होती है यह नहीं रचना यह आपको होती है नहीं होती है यह सेक्ड नमबर को दो यह पर यह आपको मिलेगा यह किसामें जो एनर्जी मिलकी आपको फर्स नंबर गोर्वित के अंदर यह दुनियों मिलकी है इमीशन में बी अप्जरविशन में बी इंयों होती है मतलब emission भी होगा इसकेंदर और absorb भी होता है दोनों बाते होती है जो emission और absorption दोनों में obtain होगी क्यों hydrogen में कितना होता है एक electron वो एक electron यहां से क्या करता है होता है अपने पास में यह आप 10 होती है इसी में अपने पास फोर्थ नंबर पॉइंट कैसे कि इस process में minimum amount of energy and maximum amount of energy कितना होता है देखना है अपगा देख दाए इस प्रोसेस में यहां पर energy आपको क्या मिलेगीcium क्यों और इस प्रोसेस में जब यह आएगा तो जो जितनी दूर से आएगा, वो उतना ही amount of energy क्या करेगा, release करेगा, और जो जितना पास से आएगा, वो उतना ही amount of energy क्या करेगा, release करेगा, सिंपल से बात है, तुम्हें कोई emergency हो गई, और आपने अपने दोस को फोन किया, एक तुमारे बगल में ही है, और बहुत दूर है, जो बगल बला होगा, पटा-पटा जाएगा, बहुत कम amount of energy क्या करेगा, और लोस करेगा, और जो दूर से होगा, और जदा amount में क्या करेगा, वो energy loss करेगा, तो जितना दूर से, तो कितना दूर, maximum कितना हो सकता है, अगर इन्फाइनिट से आएगा, तो maximum amount of energy लिखे लिए सामने हैं, तो यह उल्टा कैसे हो गया, आपने formula पढ़ाया, कौन साम, e equal to s c upon lambda, यह दोनों एक दूसरे के कैसे है, inverse है, यह maximum है, तो यह क्या हो e maximum, oblique में, lambda, minimum के लिए, transaction क्या होना चाहिए आपके पास, कि जो n1 है, यह कहां से आना चाहिए, और जो n2 है, यह कहां से आना चाहिए, इन्फाइनिट से, रखो values के अंदर तो 1 upon lambda, यह r, यहां 1 minus कितना हो जाएगा, 0, 0 क्यों हो बहाँ, यहां रखोगे, infinite, जो 1 upon infinite कितना हो यहां रागया, तो lambda की जो value है, कितने आगई, 1 upon r, यह आपके पास में आएगी, approximate 912 ms-trong याद भी होनी चाहिए, minimum value of wavelength, 912, और इससे 1 upon r की value आपके लिखी थी है, इसके just पहले बाले, 1 upon r की value, sorry, r की value, 1 upon 912 ms-trong, यह आपकी minimum value है, यह आपकी minimum value है, इस condition में जो wavelength आएगी, तो कितनी होगी, 911 ms-trong, ऐसे हैं, इस ही मही, shift number, energy, minimum, all lambda, maximum, क्या condition बनेगी, इन के लिए n1 की value permanent 1 है, और n2 की value अपने पास में कितनी होगी, only 2, value of n2, कितनी जाएगी, 2, इस condition में जो आप प्लेस करोगे, तो यह 1 upon lambda, यह formula आपके पास r, यह 1 होई गई तो यहां पर कितना होगी, 4, जया रखेंगे, 2, 2-2 square कितना होगी, 4, जिए इसको solve करेंगे, तो यह 1 upon lambda, जानते हैं, यह 1 में से 1 by 4 जाया है, तो कितना होगी, 3 by 4, जिए इसको calculation करेंगे, तो यह lambda आएगी, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1 maximum amount of energy कितना आएगा 13.6 और minimum amount of energy कितना आएगा यह 10.6 इन दोनों का difference कर दो तो इसके इसके रेस्पेक्ट में जो energy आती है वह आती है इसके रेस्पेक्ट में जो energy आती है वह आती है अपनी 10.2 electron volt के अंदर तो इससे फिर्म लेके उपर आपको गिविए और क्या करिये उसके अंदर सोल विकर यह है सही है तो first number यह कहानी किसके लिए थी केवर लाइमन स्रीज के लिए लाइमन ओनली एंड ओनली लाइमन स्रीज कम होगी तो transition of electron किस orbit में होगा from one number orbit may be lower to higher or may be higher to lower दोनों में होगा absorb भी होगी और emit भी होगी जीजन पता ही है इसमें होगी यह अल्ट्रा वाइलेट जीजन के अंदर होगी है चलिए आ रिखर जाए यह तो अपनी लाइमन के लिए अब उसके बाद में अपने पास में वन नम्बर वाली कहानी खितम होगी में भी इलेक्ट्रों का किसमे और में कहा से आपर से इस तरह सी जो बनेगा वह कौन वाले साइंटिस का नाम था बामर इसलिए नाम रग दिया हो तो हमार स्थी प्रांजेक्शन क्या होना चाहिए इलेक्ट्रोन का रांजेक्शन हमेशा अपर से कहां पर होना चाहिए और अच्छी बात यह है अगर इसके लिए इसके लिए पन देखें फॉमुला बनाएं तो क्या बनेगा इसके लिए एन वन आलवेस तू बनेगा और एन टू क्या बनेगा यह त्री फॉर फाइप से लेकर कहां तक अब तू इन बनेगा वो रही है यह बामर स्रीस के लिए है इसके में यह क्या होती है बुला बनेगा अब्स पाइबिजरवरेशन नहीं होता है लेकिन होता तो है चलिए इसमें सिंपल और है इसम्पल ओप सब्सक्राइब होती है आपका है at high temperature, high temperature. जिसको पर विक्षाल कमें लिखाओगा. hydrogen-gase को यहिए गरम किया है, यहीं पर भी sun की बते करें, high temperature है, then this series is obtained in observation also. यहनि absorb वाली condition मुजी हुआ दिता है. at high temperature, emission तो normal है यही, at high temperature, this series is obtained in observation also. क्यों? इसमें इलेक्टों तो आएंगे आएंगे वह रिकत हैं अपर से कहां पर अब अपन बाता है एक हाई टेंपरिचर बहुत जाला है अगर नहीं पड़ रही है आपकी घर की चट्के ओपर मज़ा ऊपर ही हाई और इंदर इसम्ट ही तहां नहीं याँ पर है जब तेंपर से लेकिन दिक्कत यह है कि वह एंपर टू वन नंबर औरबिट में नहीं रहता है जब टेंपरिचर हाई होता है तो इसको एनरजी मिल जाती है और वह एनरजी को अब्सूर्ब करके कहां पर एंपर टू तो हाई टेंपरिचर पे जो एलेक्ट्रों है जो होना कहां चीए था N ूार्बिट में वहां नहीं राधर टू नंबर टू नंबर औरबिच यहां पर मिलेगा तो यहां से जब इसको एणरजी मिलती और ज्यादा तब वह यहां से अपर में कहलता है एंपर टूwriting करेच्शन करेगा कर दो यह सिरीज होती है बांमडर यह किसमें बिलती है आपको लाइट वेव बड़ी खास बात है है युइट बेव का मत्रा वीजिबल पार्ट या आप आफ्के आपके आसपा बांबट से तही से भी एक तरश है किर सकते हो कि बांबर सिरीज है नीजिब आपके पास, उसकी तो मैक्जिमम अमाउंट ओफ आती है वह होती है आपके पास 3.4 ऑफ मिनिमम अमाउंट आपके पास यह इनर्जी का इमिशन होता है, यह इनर्जी का इमिशन होता है, कितना होता है, इनर्जी लेवल के वराब आपके अगर होगे, इन्फाइन माइनस, इटू गईली कितनी आएगी, प्लस में यह थ्री पॉइंट ओर इसे इन दोनों का डिफेंस करेंगे, तो एप्रोक्सिमेट कितना आएगा, वन पॉइंट जो नाइन के आस्पा, और यह याद मुना चीए नेक्स इप्र में आता है, यह लाइट लाइट आपको अब्जरव हो रही है, उसके मैक्जिमम और मिनिमम एनर्जी है, जो लाइट आपको मिलती है, उसके मैक्जिमम एनर्जी 3.4 है, और मिनिमम एनर्जी अप्रोक्स कितनी है, 1.49 एलेक्रों वोल्ट के आस पास होती है, विजिबल पार्ट में आती हूँ, विजिबल का मतनल लाइट विव मिलती ही लेगा उसलिए है समझेगे, कब जो प्लेक्टोन का क्रांजेक्शन किसमे होगा, N equal to two orbit के अंदर, कहां से होगा, ओपर से, होगा तब नहीं होगा, जो चांसिन इवन का अपने पास में है, चलो, यह किसके अंदर है अपने पास, इसका, यह लाइट लेओ के अंदर है, चलिए, उटाते हैं इसको, उसके बाद में, ने भी पॉसिबल, कि ट्रांजेक्शन ओस एलेक्ट्रोन, in third number orbit, from higher orbit, किसी भी higher orbit से हो जाए, लेकिन कहां पर होगी चीए, N equal to third number orbit, इस condition में जो series आपको मिलती है, वो होती है, कौन से passion, नाम देगी आयार, क्या कर रहिंगा, scientist हो के नाम के उथर, transition अगर three में होगा, इस condition जो energy मिलेगी, उस energy का series जो बना दिया, उसका नाम दे लिए अपने ओको एहां पर passion series, और सबसे अच्छी खास बात इसके लिए, इस passion series के लिए N1 की value कितनी होगी, आपके पास में ये three, four, five और six कहां तक, अब two infinite तो होगी है, इस नाम दासर किदा रहे होगी है, फिर अच्छी बात जिए है, कि ये energy, पास्चाम में जो energy मिलेगी, ये आपके पास में केवल और केवल किसमें मिलेगी, emission के अंदर, absorption में ये नहीं मिलती है, ये इनके पास खुझ का कोई electron होता ही निए, three में होता ही कि फॉर में फाइप में निए होगा, चान से ने बनता है हाँ से electron के moon करने का, इन में आ सकता है कहीं से भी ऊपर से, ये हमेशा किसमें मिलती है आपको टेवल, emission में ही क्या मिलेगी, होगी और जो इलेक्ट्रमेहनेटी वेव आपको यहां पर बिलती है इसकी रेंज होती है आई आर में आई आर मिल्स क्या होगा है इंफ्रा रेट रिजन इंदी में कहते हैं इसको आवरत भाग यह इंफ्रा रेड रीजन यह इस एक सिंपल बाशाम कहा जाए तो इस इस कंडिशन में आपको जो एनर्जी ओप्टें होती है जब एक्टन एन इपिल टू तक फिल्ग होना चीए भर में क्या हो नहीं कि यह टीवी तो टीवी में या आपने कही सार रिमोट यूज कि होंगे रिमोट में आधी छोटा सा बल्ब होता है उसे एक इन्विजिबल सी वेवस निकलती हैं देखाया समय जब आप कसी भी बटन को प्रेस करते हो तो तो वह उससे निकलने वाली जो वेवस होती है आपके रिमोट से व तो उसे आपने देखाव कुछ इन्विजिबल सा कुछ निकलता हो दिखता है जिर्मिल सा तो सब क्या होती है इंफ्रा रेड वेवस होती है आपके पास में इंफ्रा रेड वेवस होती है पर आपके पास में कम होना शुरू हो जाता है जो थर्ड नंबर थी यह पास यह बिलती है आपके पास में यह आई आर वीजन पे इंफ्रा रेड वीजन में क्या होती है कोनसी ही पास्ट है इसके बाद ने में इननना वकलती हैं कोन सी फिवार के यह जानी है बस दिफिन्स क्या होताँ है इस जगर पर क्या हो जाएगा ऊटे तरह किसमने मिले घ्मिशन में और इस में मिलेगी आई आम Minneapolis किसमने मिलेगी 7uchen इह सब इन पर इंचensch 210 किसमें मिलती हैं यह इमिशन मेहीं मिलती हैं इह ब्रैकिट इसके बाद फुंध के लिए भामर तो फुंद के хочने की होती पूस्ता बिन लेंगे तो यादो नाचि जिससे उपर जाएंगे एनर्जी ओफ इलेक्रमेटिटी वेवस इमिटेट होती है उनकी कम होती है यह में एक्जिमम में उपर और कम होगी उपर आलवे सारी कैमलेंगी इंफर और उपर जाएंगे तो क्या हो जाएगी फिर आपको कि मैक्रोब्य मिल जाएंगे उपर मत्ला बुकित उपर जाएंगे तो इस आपकी एलेक्रमेट्रमेटिटी वेव की जो एनर्जी है इस क्या होती है है क्यी बार अगर अगर अपने बाते हैं बॉल एक्राम है उसमें पूरा जो डाइग्राम है कल था इसे लेकर आज तक तो वहां पर आपको शुरु से जो कल डाइग्राम बनाया था से लेकर कहां तक पूरा डाइग्राम आपको यहां तक आपको इसको मैंशन करना होता है आता तुम मार्थ में कुछ ज्यादा नहीं आता है आपकर, सही है है, तो यह हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम था आराम सकनी लेंगवेज में आप बनाकर लिख सकते हो कोई थास ऐसी बड़ी बात नहीं है सही है गेप ओफ एनर्जी है इमिशन एनर्जी और पर यह था बोर्ट तोरी की पूरी कहांगी इसने डेडिवेशन साय के वल्टी रेडियस स्पीड एंड एनर्जी एंड उसी में क्या हो गया ह अच्छी बात यह है इन तीए और चार डेडिवेशन के उपर ही आप पर पूरा चेटर से खतम हो गया और इसके बहुत सारे प्रिशन से कमी नहीं है बहुत नहीं बहुत सारे फॉम्मले सोड़ से अजीब से हैं हो जाते हैं यहां एक आर का है एन स्कॉर एच स्कॉर पर दोल्टन था उसकी बीडेमेरिक्स थी इसके यहां पर इसकी भी डेमेरिक्स हैं यह सबसब पहली दी मेरिक्स सबसर्स नमबर पर अब में इस नगना कोपी के अंदर लिगना को सब्सक्रा नहीं बोड़ते हैं सबसे जो common दोसकी सबसे बड़ी जो बेस है जो क्या है आस नमबर पर ये केबल कैसे है applicable on hydrogen, he plus li plus plus मतलब applicable on hydrogen or hydrogen like atom means this theory is applicable only and only on hydrogen or hydrogen like atoms कहने का मतलब यह है यह उनी पर ही valid होगा जिनकी और बिट में only कितना one electron ही होगा अब जानते हो hydrogen में होता है यह helium में plus का मतलब आपने दो होते हैं एक निकाल दिया lithium में कितने होते हैं तीन दो आपने निकाल दी कितना मचा एक ही electron बाले पर यह क्या होता है valid होता है बाकी पर यह नहीं होता है उसका reason भी एक कुछ सोचो होता है आपने फर्स्ट थोरी क्या लिखी है बीच में क्या होता है नहीं प्रियस और इसके around कौन भूंटा आपने पास में एक यह electron है और आपने देखा होगा electron के बीच में और इसके बीच में attraction force काम करता है और दूसरे कोई force काम करते ही और यह attraction force ही इसको motion के लिए क्या provide कर देता है अपने पास में यह fc वही मयावती वाला formula अब only जब electron one है अब for example मान लीजिए अपने पास में यह 2 electrons हैं आपर अपना जूम कर लेंगी इसमें 2 electrons है तो फिर क्या लग जाएंगे हाँपर 2 attraction force बस गड़ बड़ यह शुरू है जो electrons के बीच में तो आपने कह लिखा वहाँ पर कि आपका जो f a है यह fc को provide कर देता है वहाँपर अब गड़ बड़ क्या हो जाएगा जैसे तो फोर्स को जो calculate करना है वह इतना आसान काम नहीं होगा जो कि position continuous electrons की क्या होती है चैन्ज होती है तो फोर्स को अपने calculate नहीं कर सकते है जो फिर्स नमबर है को तो इसको आप आप शोही नहीं कर सकते अबसे को जोखने फोर्स जोखने तो फोर्स नहीं पर निकाले महां से रिजल्ट है तो प्रेक्टिकल यह वह पॉसिबल नहीं होता इसी क्या कर दिया हो सब एक electron चोड़ो उस पर attraction उसी हमाया होती का इस पर लगा और मस तरहो तो hydrogen or hydrogen light होता है उन्होंग है पर ही यह क्या होता है एक लिद यह फर्स नम्बर आप पी इसकी monde seo सबसे बड़ी Shine ठी इनकी आपने तो थी चाहें एक लिखना हो सके बूम मेरिट ईसकी यह भी इंपोर्ट है बहुत बहुत इंपोर्ट है कैसे है आपने बोग पी सेकिन नमबर हाइपोसिस पढ़ हो गी आपने क्या लिखा यह खोने विक्ता है तो टो यह अगली सब्स्क्रिक्शिक्तर इन लिब U It कि एक्सक्रेंनी करुस्तर इसको एक्स्प्लेंन नहीं कर सके बसगे यहां पर आगे देखो देखो आपकी जो फिलिक्स होती है यह कई सारे पार्ट में डिवाइड है इन दो पार्ट में एक तो होता है आपके पास में मेकेनिक्स वाला पार्ट सब जानते हो 11 से पढ़ते आ रहे हैं यूटन्स लॉफ मोशन वाली कहानी के अंदर बोल उ कियाप में किया अपने फैक में सब्सक्राणय जगर्णय जया न मसक्राण के बारे में परोट बहुत हो चोटी मेकेनिक्सं को कृता है अपनेक पर डी sticking आ चीक आप अपड़सेो घंजाते हो ही है अपने जबड़ग आनि foresee आउंख़ों से और सक्ते जो हैं नहीं मेकैनिक्स जितने भी पूस्टेश होते हैं उसको आपमें तेखेंगें मियकैनिक्स वाले पुछी के की- अब आते हैं किसके अब पर modern फिजिक्स वाले पार्ड्ट पर पर सबस्ट दिक्कत गया है कि modern फिजिक्क वाले पार्ट वाला है इसका जो based concept है नी में concept कि इससे उप्र बेस्ट है probability के ऊपर मैं इसमें आपकर दोकिशे है probability है कि ऊपर बेस्ट करके इसकोak किया है क्योंकि observe दिखाई को देते ही कि आपने आफ तक इसी atom को देखा हो या atom को observe हो motion करते अगर दिखता है यह आपने से पड़ा होगा है एक Heisenberg प्रिंसिपल है अंसर्टेल्टी वाला में भी में वोट भी दोनों बाते आजाती है तो यह जो पूरी स्थिखता है तो होगी ही अपने पास मैकेनिक वाला पार्ट जिसको अपने जानते हैं गोल स्फिखता हुआ है और यह एक इमेजिनेशन पर ब्हाइज दे है प्रविल्टी के उपर हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि इन दोनों को आप इक्वेट नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं आर्वटो सक है दे मैंने करने इन दोनों को इक्वेट कर दिया जो पॉसिबल नहीं है सबसे बड़ी क्या थी दिमेरिट की फस्ट के बाद में सेकेंड नमबर और इससे भी दिया रहा हो जाए प्लांग कॉंस्टेंट वह हर जगव पर आपकी सब्सक्राइब कर दिया किसे किया पूछा नहीं मानूं है यह सेकंड इनकी क्या हो गई दीमेरिट्स सब्सक्राइब कि अगरे तो जब उस स्पेक्ट्रम को किसके अंदर मैंनिक फिल्ड और इलेक्टिक फिल्ड में जब अबज़र्व किया गया तो वह पूछा में मोबाय्न की स्पूष तो पूछा नहीं गया दो इसको डिसकट्रम को मैंगेटिक फिल्ड में लेक्टिक फिल्म रखा गया तो यह स्पेक्ट्रम में स्ट्रॉक तो उन्होंने इस चीज को अब्जर्व किया था इसलिए है कि जी मॉन और स्ट्रॉक एफेक्ट को एक्स्प्रेंड नहीं कर पाएगी किस चलब से यह आपके इस्पेक्ट्रम जो लाइन्स होती है यह इस्प्रेड होती है कि यहां फॉर्ट अबर पॉइंट क्या होता है अपने पास मैं और यह है माइनस त्री पॉइंट फॉर्ट वोल्ट इनर्जी है आपके पास तो यह क्या कहते हैं है कि अलैक्रों जब यहां से transaction करेगा तो इन दुनों के difference के equal यानि कि 10.2 difference करें इनका 10.2 electron volt energy आपको मिल जाएगी अच्छी बात है only just 10.2 difference of energy 10.2 यह emit हो जाएगी बस काम करें लेगिन नहीं है इसे नहीं दिमाग को जोड़ा जैसे जैसे electron नीचे की तरफ आयागा उसके energy भी चेंज़ना शुरू हो जाएगी force of attraction जो होगा force of attraction of nucleus continuous में क्या होगा तो हर moment के पर उसके पास energy क्या होगी अलग-अलग होगी जब अलग-अलग होगी तो बहुत सारे डिफर्ट डिफर्ट अनर्जी के पहने करी चाहिए कि फोटों सुमिलेंस देखे लेकिन इनके respect में क्या हो रहा है कि और एक फोटों या एक इलेक्रमेंट की अबसर होगी इसका इमाउंट कितना होगा only 10.2 electron volt यहां पर एपर होगी है और उस पूरे principle में हर जगह पर इन lineup को क्या कर रका है रेसकर रखा है है समने है नुकियस बेसमें नहीं है लेकिन आज की लेट मंकर जानते हैं नीटिफी है अ Simsकुट नुकलियस भी रिवोल्व करता है तहां पर अपनी ही एक्सिस पर तो इलेक्ट्रों तो रिवोल्व करेगा यह करेगा अपनी एराउंड दी नुकलियस भी अपनी एक्सिस पर क्या कर रहा है आपका घूमे जा रहा है तो जाने जा वह अपनी ही एक्सिस पर क्या कर रहा है लुए तो पूरी जो ठीज है इसको क्या कर दिया है हाँ और फिर जैसे ही चेंज होते हैं तो दो तीज़े मोशन में आगी अगा है nukleus भी सेंट्र अगाने कहाने ही हो जाती है और सारे जो फर फोले को जाते हैं अपने बदल जाते हैं बदलते कैसे हैं कुछ भी नहीं है जिस जगह पर आपके formula में तुम्हारे काम की नहीं है आपके जिस जगह पर M आता है mass of electron आता है इसको replace करते हैं किसी और से कैसे करते हैं बोटन देखिंगा फिर बाद में तो पांच डी मेरिट्स होगे इसकी फास्ट नमबर एप्लिकेबल उन हाइट्रोजन और हाइट्रोजन लाइक एटम सेकेंड नमबर इट केंड नोट इसकत उसक्र नममिंटमनठेजियोर नंबिया कॉंड था नमंबर इसको निपर लिखाएग उसको अरक्षाडेचल की सेथut 가 में क्या है एकोडिंग दुबोर ओनली एलेक्ट्रों रिवोल अराउं न्यूक्लियस इन बट इन प्रेक्टिकल लाइफ न्यूक्लियस आलसो रिवोग ऑन इट्स एक्सिस तो इसकी चार पांच डी मेरिक होनें बहुत सारी है अपने पास से चलो लिखे आपको पी के अंदर अपने पास में अपने पास क्या करें चलो मेंशन करिए इसको उसके बाद में आज शीट डाल देगे तो कल से शीट आपको करनी है फिर मैं तो करूंगा ही करूंगा तक तक के लिए बाई-बाई